बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं ijaz Ansari और आप देख रहे हैं ijaz Ansari food secrets. अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिज़्क में, आपके जायकों में। तो मेरे प्यार सो आज मैं आपके लिए बहुत ही एक स्पेशल Recipe लेके आया हूं, magaz की Recipe. मैं आपको बता दूं ये वो Recipe है जिसमें तकरीबन हर दूसरा बंदा गलती करता है और magaz का जो असल टेस्ट होता है वो किसी को पता ही नहीं चलता। मैं आपको डिटेल से बताऊँगा वो कौन सी गलतियाँ हैं। ये देखें, यहाँ पे हमने magaz को अच्छे से साफ़ कर लिया है। इसकी वीडियो मैंने आज ही सुबह अपने चैनल पे अपलोड की है, वो आप जाके देख सकते हैं। यहाँ पे इसकी कटिंग बहुत मैटर करती है ओवरऑल टेस्ट के अंदर, ठीक है। कटिंग इसलिए अहम करती है चूँकि ये बहुत नरम होता है। अगर आपने इसको छोटे पीसेस में काट लिया या आपने इसको बहुत ज़्यादा चम्मच हिला दिया तो ये बिल्कुल मिक्स होता है। हमने क्या करना है, बड़े बड़े से ना इसके ब्लॉक्स इस तरह बना लेने हैं। ये बकरे का एक magaz है, ठीक हो गया। ये देखें, बड़े बड़े से ब्लॉक्स बना लेने। उसके बाद असल गेम अब शुरू होगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खूबसूरत सा पैन लेंगे और इसमें 3 से 4 टेबलस्पून कुकिंग ऑयल के लेंगे। फ्लेम जो है वो लो टू मीडियम होना चाहिए। इसके अंदर जो हम जो प्याज ऐड करेंगे वो आपने चॉप्ड लेने हैं, ठीक है। बारीक लंबी जो कलियां कटी होती वो वाली आपने नहीं लेनी। उसके बाद सबसे अहम बात, आपने प्याज को ब्राउन या गोल्डन नहीं करना। याद रखिएगा, प्याज जब ब्राउन या गोल्डन होता है तो उसका टेस्ट बहुत यूनिक हो जाता है और वो टेस्ट काफ़ी तेज़ होता है। हम नहीं चाहते कि magaz के अंदर कोई भी फ्लेवर हम बहुत ज़्यादा ऐड करें किसी भी चीज़ का, ठीक है। तो आपने इसको ओवर कुक नहीं करना। Recipe के हिसाब से, चीज़ों के हिसाब से ही मसाला तैयार होता है। magaz बहुत सॉफ्ट चीज़ है, इसका टेस्ट बहुत ही सॉफ्ट होता है, तो इसलिए आपने प्याज का फ्लेवर जो है वो नहीं निकालना गोल्डन का जो होता है। उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी। अब इसके अंदर अदरक लहसुन का पेस्ट 1 टीस्पून ऐड करेंगे। अभी देखें प्याज हमारे जो हैं वो वाइट ही हैं, जस्ट ट्रांसपेरेंट हुए तो हमने इसके अंदर अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर दिया। लेकिन लहसुन को आपको पता है 2 मिनट देने ही चाहिए, वरना उसकी स्मेल दूर नहीं होती। चलें जी, हल्का सा हमने लहसुन को पका लिया। अब इसके अंदर टमाटर ऐड करेंगे। तो ये एक छोटे साइज़ का टमाटर था, ये भी मैंने चॉप करके ऐड किया। याद रखिएगा, मोटा आपने सॉरी टमाटर जो है वो ऐड नहीं करना। मोटा ऐड करेंगे तो मसाला ज़्यादा पकाना पड़ेगा, ज़्यादा पकाएंगे टेस्ट डिफरेंट हो जाएगा। सो हमने वो काम नहीं करना, इसलिए हमने बारीक प्याज ऐड किया। ये पूरी एक केमिस्ट्री है यहाँ पे मसाले की magaz को लेके। अब इसके अंदर कुटी हुई लाल मिर्च मैं ऐड कर रहा हूँ 1 टीस्पून, जो है पाउडर नहीं ऐड कर रहा है क्योंकि मैं नहीं चाहता कि ओवरऑल Recipe जो है वो बहुत डार्क आए। हाफ टी स्पून थोड़ा सा आपने नमक ऐड करना है, ज़्यादा नमक नहीं जाएगा। और ये हमारे पास हल्दी, ठीक हो गया, हल्दी जाएगी। जस्ट ये बेसिक मसाले अभी ऐड करेंगे और थोड़ा सा इसको मिक्स करेंगे, थोड़ा सा इसको पकाएंगे ताकि टमाटर जो है वो थोड़े से नरम हो जाए। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लिया करें। ये आपकी तरफ से प्यार होता है, मोहब्बत होती है, आपकी तरफ से भी नाम होता है कि हम अच्छा काम कर रहे हैं। तो बड़ी इलायची के बीज, एक इलायची के जस्ट इसमें हम ऐड करेंगे खुशबू के लिए और magaz के लिए भी ये ज़रूरी है। थोड़ा सा मैंने इसमें पानी ऐड कर दिया ताकि मसाला जो है वो थोड़ा सा नरम हो सके, थोड़ी सी उसमें आपको ग्रेवी की लुक आ सके, ठीक है। याद रखिएगा इसमें ना हल्दी ऐड की है, ना मैंने कुटी हुई, ना ही मैंने पीसी हुई मिर्च ऐड की। अब इसके अंदर हम इस मग्स को ऐड कर देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चलें जी, अब हम इसको सॉफ्टली ही, बहुत ज़्यादा नहीं हिलाएंगे वरना ये छोटे छोटे पीसेस में डिवाइड हो जाता है जो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, एक्चुअली उसका टेस्ट नहीं निकलता, ठीक है। हल्का सा हम इसको पकाएंगे। ये बहुत सॉफ्ट होता है, ये कह लें कि थोड़ी सी बुनाई के अंदर ही तैयार हो जाता है, वाइट हो जाता है और पक जाता है। इसको आपने पानी नहीं ऐड करना, इसको आपने ओवर कुक नहीं करना, हल्का हल्का सा हिलाते जाएंगे और देखिएगा ये झटपट ही तैयार हो जाता है। अब इसके अंदर हम कुछ स्पेशल चीज़ें ऐड करेंगे टेस्ट को बढ़ाने के लिए, इन्हांस करने के लिए। कोई इसके अंदर गरम मसाले बहुत ज़्यादा नहीं जाते, हरी मिर्ची ऐड करेंगे बिल्कुल एट the end, और खुशबू के लिए इसमें अदरक ऐड करेंगे, बहुत ही शानदार इसमें फ्रेश सी खुशबू आती है, एक शानदार सा एक टच मिलता है इसको। ये लें जी, ये ऑलमोस्ट रेडी है। अब इसके अंदर जस्ट हम लास्ट में क्या ऐड करेंगे, रूटीन में जो हम धनिया ऐड करते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, धनिया ऐड करेंगे। अब आप ओवरऑल यहाँ पे लुक देखें, बहुत ही डिफरेंट सा कलर है। हमने इसको डार्क नहीं किया, हमने इसकी बहुत ज़्यादा ग्रेवी नहीं बनाई, हमने इसको ओवर कुक नहीं किया, हमने प्याज का एक्स्ट्रा फ्लेवर नहीं आने दिया। इसी तरह से आपने बनाना है। फाइनल लुक की तरफ चलते हैं। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखें जी मेरे अल्लाह की शान, उसकी रहमतें, नेमतें और बरकतें जो जिसने हमारे हाथों में, हमारे खानों में। तो मेरे प्यारे दोस्तों, मग्ज़ की शानदार Recipe तैयार है। इसी के साथ साथ अगर आपको चाहिए हो चिकन बिरयानी की Recipe, चिकन पुलाव की Recipe, ये भी है टेस्टी Recipe, स्कूल की रेसिपीज़ चाहिए हो, टिफ़िन बॉक्स की रेसिपीज़ चाहिए हो, इंस्टेंट ब्रेकफास्ट की रेसिपीज़ चाहिए हो, इसके अलावा बड़ी ईद की जितनी रेसिपीज़ हैं अल्हम्दुलिल्लाह, कबाब की Recipe, सीख कबाब की Recipe, कबाब, इसके अलावा गोल कबाब की Recipe हमारे चैनल पे मौजूद है। दुआ में याद रखिए। अगली वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।